Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम कुछ लाइट वेट मॉइस्चराइज़र्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि समर फ्रेंडली है, non oily, non greasy, non sticky है और ऑयली स्किन, कॉम्बिनेशन स्किन या नॉर्मल स्किन वाले लोग भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये सारे मैंने पर्सनली ट्राई किए हुए प्रोडक्ट्स है दोस्तों। सो, दोस्तों वैसे तो मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है, लेकिन वेदर के हिसाब से वो चेंज होती रहती है। विंटर में नॉर्मल सी लगती है और समर्स में काफ़ी ऑयली लगती है। तो मैं मॉर्निंग टाइम रूटीन में एकदम लाइट वेट मॉइस्चराइज़र्स जो होते हैं वो प्रीफर करती हूँ और नाइट टाइम रूटीन में मैं थोड़े से हेवी मॉइस्चराइज़र्स यूज़ करती हूँ, या तो फिर मेरे लाइट मॉइस्चराइज़र्स रहते हैं उनके साथ मैं फेशियल ऑयल लगाती हूँ। तो उससे ट्रांस एपिडर्मल वाटर लॉस जो है वो प्रिवेंट होता है, मॉइस्चर लॉस नहीं होता है।
सो, दोस्तों ये सारे प्रोडक्ट्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। ये सब मैंने पर्सनली यूज़ किए हैं या कर रही हूँ और इनमें से काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स के रिव्यू ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। तो चलिए हम बात करते हैं इनके बारे में।
सो फर्स्ट है Suganda white lotus moisturiser, seven fifty rupees में फिफ्टी एम एल क्वान्टिटी आती है दोस्तों और ग्लास बॉटल में आता है। टेन फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाए सुगंधा के वेबसाइट पे। और ये इसका टेक्सचर जो है एकदम ट्रांसपेरेंट सीरम के टाइप का है, रनी कंसिस्टेंसी है। बहुत ज़्यादा ये हाइड्रेटिंग लगता है स्किन पे क्योंकि इसमें पैंथेनॉल और हाइलुरोनिक एसिड जैसे ह्यूमेक्टेंट इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं। इसके अलावा इसमें वाइट लोटस एक्सट्रैक्ट है, थ्री परसेंट नायासिनामाइड है। तो जिनको भी नायासिनामाइड अपने रूटीन में इंट्रोड्यूस करना है उनके लिए ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपके स्किन पे ज़्यादा ऑयलीनेस रहेगा, सीबम प्रोडक्शन ज़्यादा होता रहेगा, अनइवन स्किन टोन रहेगी, डार्क स्पॉट्स रहेंगे, तो नायासिनामाइड काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट माना जाता है। तो ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है स्टार्ट करने के लिए। दोस्तों ये बिल्कुल भी ऑयली ग्रीजी ऐसा स्टिकी टाइप का रेसिड्यू नहीं छोड़ता है, काफ़ी ऐसा हाइड्रेटिंग लगता है। और अच्छी बात यह है ये सेंटेड एंड अनसेंटेड दोनों वर्जन में आता है। बस एक ही इशू है दोस्तों, इसमें कोई भी ऐसे अक्लूसिव या इमोलिएंट इंग्रेडिएंट्स यूज़ नहीं किए गए हैं। तो नाइट टाइम रूटीन के लिए मुझे ये सफिशिएंट नहीं लगता है क्योंकि मुझे लगता है कि इसे यूज़ करने से ये कुछ ऐसा जो हाइड्रेशन है, मॉइस्चर जो है वो इतना होल्ड नहीं कर पाएगा। तो नाइट टाइम के लिए मैं आपको थोड़ा सा हेवी मॉइस्चराइज़र यूज़ करना रिकमेंड करूँगी। ये काफ़ी सारे अच्छे एक्टिव्स के साथ जाता है दोस्तों और बहुत ज़्यादा जिनकी स्किन ऑयली है, कॉम्बो टाइप की स्किन है, उनको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। फिर सेकंड है Sebamed clear face care gel, four seventy six rupees में फिफ्टी एम एल आता है, प्लास्टिक के ट्यूब पैकेजिंग में आता है दोस्तों। और इसका टेक्सचर एलोवेरा जेल रहता है, उसी टाइप का ट्रांसपेरेंट जेल है दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटिंग और सूदिंग रहता है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे सूदिंग हाइड्रेटिंग इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं, जैसे aloe leaf juice, panthenol, allantoin, hyaluronic acid, glycerin, ये सारे ह्यूमेक्टेंट इंग्रेडिएंट्स है, ये इसमें यूज़ किए गए हैं। इसमें कोई भी अक्लूसिव या इमोलिएंट इंग्रेडिएंट यूज़ नहीं किया है। तो नाइट टाइम के लिए ये जो है मॉइस्चर अच्छे से होल्ड नहीं कर पाएगा दोस्तों। तो नाइट टाइम के लिए थोड़ा सा हेवी मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए या इसके साथ आप कोई भी फेशियल ऑयल यूज़ कर सकते हो। ये काफ़ी ऐसा हाइड्रेटिंग और सूदिंग है, बिल्कुल भी ऐसा ऑयली, ग्रीजी या स्टिकी टाइप का रेसिड्यू नहीं छोड़ता है। काफ़ी अच्छे से ये स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है। ये फ्रेगरेंस फ्री प्रोडक्ट है और काफ़ी सारे एक्टिव्स के साथ, ऑलमोस्ट सारे एक्टिव्स के साथ अच्छे से ये वर्क करेगा दोस्तों। और जिनकी भी स्किन ऑयली है, combination angry, acne prone skin है, उनके लिए काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। ड्राई स्किन ब्यूटीज़, आप इसे एज अ सीरम लगा सकते हो एक एडेड हाइड्रेशन के लिए। फिर थर्ड है Benton Aloe Propolis जेल। इसका प्राइस 450 30 एम एल के लिए और 1350 100 एम एल के लिए है। प्लास्टिक के ट्यूब पैकेजिंग में आता है दोस्तों ये। और इसका भी टेक्सचर एलोवेरा जेल की तरह ही है, एकदम ट्रांसपेरेंट सा। ये बिल्कुल भी ऐसा ऑयली, ग्रीजी, टैकी टाइप का आपके स्किन पे नहीं लगता है। काफ़ी लाइट वेट है और एकदम स्किन पे वाटरी लगता है जैसे ही आप लगाते हो। ये काफ़ी हाइड्रेटिंग एंड प्लम्पिंग लगता है दोस्तों। और इसमें काफ़ी सारे सूदिंग, कामिंग ingredients है, जैसे aloe leaf extract juice powder है दोस्तों, प्रोपोलिस है, ककुम्बर है, ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है जो कि जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ रहती है दोस्तों, एंटीऑक्सीडेंट है, ग्लिसरीन है दोस्तों। तो इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा सूदिंग, कामिंग ऐसे लगता है, हाइड्रेटिंग लगता है। ये बहुत अच्छे से सारे ऐसे एक्टिव्स के साथ आप यूज़ कर सकते हो। इसमें कोई भी फ्रेगरेंस कलर्स नहीं है दोस्तों। और जिनकी भी स्किन ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, एक्ने प्रोन सेंसिटिव स्किन है, एंग्री स्किन है, उनके लिए ये काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा। फिर भी यहाँ पे मैं बोल रही हूँ क्योंकि नाइट टाइम के लिए ये इतना परफेक्ट नहीं है। नाइट टाइम के लिए हेवी मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए या इसके साथ फेशियल ऑयल यूज़ कीजिए। और dry skin beauties, normal skin beauties, आप इसे as a hydrating booster use कर सकते हो।
फिर फोर्थ है Iunik Centella calming gel cream 1000 के आसपास आता है, सिक्सटी एम एल की प्रोडक्ट क्वांटिटी में आता है और प्लास्टिक का ट्यूब आता है दोस्तों। इसका भी टेक्सचर एलोवेरा जेल की तरह है, थोड़ा सा ट्रांसल्यूसेंट है, एकदम ट्रांसपेरेंट नहीं है। और ये भी स्किन पे काफ़ी ऐसा लाइट वेट लगता है, बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब होता है, बिल्कुल भी ऑयली, ग्रीजी, टैकी टाइप का फिनिश नहीं देता है। और ये बहुत ही ज़्यादा स्किन को हाइड्रेट, प्लम करता है दोस्तों। ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी सूदिंग एंड कामिंग है और ingredients ही वैसे इसमें यूज़ किए गए हैं। Seventy percent centella asiatica leaf water use किया गया है। हम सभी को पता है सेंटेला बहुत ही ज़्यादा सूदिंग इंग्रेडिएंट है दोस्तों। इसके अलावा इसमें ten percent tea tree leaf water है, ये भी एक सूदिंग इंग्रेडिएंट है। एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ रहती है टी ट्री में दोस्तों। इसमें नायासिनामाइड है, तो जिनको भी एक्सेस सीबम का इशू है, जिनके स्किन पे डार्क स्पॉट्स है, ओपन पोर्स है या पिगमेंटेशन है, उनके लिए काफ़ी अच्छा है स्टार्टिंग के लिए, स्टार्ट करने के लिए। इसमें स्प्राउट्स एक्सट्रैक्ट्स है, इसमें काफ़ी सारे इमोलिएंट इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों। तो बाकी के जो प्रोडक्ट्स थे हमने अभी तक देखे, उनमें बहुत ज़्यादा ह्यूमेक्टेंट थे, इमोलिएंट्स नहीं थे, लेकिन ये प्रोडक्ट है इसमें इमोलिएंट्स भी है, तो ये थोड़ा ऐसा एपिडर्मल वाटर लॉस जो रहता है वो होल्ड करने के लिए भी मदद करेगा। बस एक ही इशू लगा मुझे इसमें, बर्गामोट एसेंशियल ऑयल है और एसेंशियल ऑयल से कुछ लोगों को इशू हो सकता है। ये प्रोडक्ट मैं ऑयली स्किन, कॉम्बो स्किन या नॉर्मल स्किन सभी को रिकमेंड करूँगी। मुझे लगता है नाइट टाइम के लिए फिर भी आपको थोड़ा सा हेवी मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत पड़ सकती है। फिर फिफ्थ है प्योर बबल्स क्लैरिटी लोशन। इसका प्राइस सिक्स नाइन्टी रुपीज़ है, फिफ्टी एम एल की पैकेजिंग में आता है और पंप, एयरलेस पंप बॉटल में आता है दोस्तों, प्लास्टिक के। ये YouTube पे ज़्यादा फेमस नहीं है, लेकिन Instagram पे ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है दोस्तों। इसका जो टेक्सचर है वो एकदम लाइट लोशन टाइप का है और स्किन पे जैसे ही आप लगाते हो बहुत अच्छे से ये एब्जॉर्ब होता है, बिल्कुल भी ऐसा ऑयली या टैकी टाइप का, स्टिकी टाइप का नहीं लगता है दोस्तों। इरिटेटेड स्किन या स्किन बैरियर जिनका डैमेज है, एंग्री स्किन है, एक्ने प्रोन स्किन है, उन पे ये बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है और काफ़ी सारे लोग इसके बारे में बोल रहे हैं दोस्तों। और ये सभी एक्टिव्स के साथ अच्छे से वर्क करता है दोस्तों। इसका इंग्रेडिएंट लिस्ट भी काफ़ी यूनिक है, अमेजिंग है दोस्तों। चोलमोगरा ऑयल एक्सट्रैक्ट है इसमें। एग्जैक्टली ये इंग्रेडिएंट क्या करता है मुझे नहीं पता है। इसमें सी बकथॉर्न ऑयल है, विटामिन सी रहता है नेचुरल, इसमें ब्लैक क्यूमिन सीड ऑयल है, मनुका लीफ ऑयल है, मैग्नोलिया बार्क एक्सट्रैक्ट है। तो काफ़ी अमेजिंग सा इसका इंग्रेडिएंट लिस्ट है दोस्तों। ये फ्रेगरेंस फ्री प्रोडक्ट है, लेकिन इसका फ्रेगरेंस जो है काफ़ी लोगों को ऐसे थोड़ा सा अजीब सा लगता है। इसका फ्रेगरेंस मेरे लिए तो, मुझे तो बेसन के टाइप का फ्रेगरेंस ये लगता है दोस्तों। ये oily combination acne prone sensitive skin रहेगी उनके लिए काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। पर्सनली मुझे ऐसे एक्नेस का वगैरह इशू नहीं है, लेकिन आ, मैंने जो देखे मेरे नोज़ पे बहुत बार पस्टल्स आते हैं और ये प्रोडक्ट मैं जब यूज़ कर रही थी तो वो इशू मुझे फेस नहीं हुआ। नॉर्मली ये इशू मुझे आ, समर्स में ही आता है और हो रहा था ये यूज़ करने से पहले प्रोडक्ट, तो मुझे लगता है यस डेफिनेटली ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। लेकिन नाइट टाइम रूटीन के लिए आपको थोड़ा सा हेवी मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत पड़ सकती है, ये सफिशिएंट नहीं लगता है। फिर है सिंपल हाइड्रेटिंग लाइट मॉइस्चराइज़र, मेरा फेवरेट ब्रांड है सिंपल दोस्तों, काफ़ी बजट ब्रांड है दोस्तों। इसका प्राइस थ्री एटी फाइव रुपीज़ है, वन ट्वेंटी फाइव एम एल के लिए काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में आता है। इसका जो टेक्सचर है लोशन टाइप का है, एकदम क्रीमी सा टेक्सचर है दोस्तों, और ये एकदम non oily non greasy type का प्रोडक्ट है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट लगता है, बहुत अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब होता है। बस दोस्तों एक इशू लगता है मुझे, ये मुझे थोड़ा जितना मॉइस्चराइज़र की क्वांटिटी लेनी चाहिए उतना लूँगी तो ये मुझे ज़्यादा ऐसा मॉइस्चराइजिंग हाइड्रेटिंग नहीं लगता है, मुझे डबल क्वांटिटी लेनी पड़ती है दोस्तों। इसमें प्रो विटामिन बी फाइव है, पैंथेनॉल जिसे हम बोलते हैं, विटामिन ई है, ग्लिसरीन है, एलेंटोइन है, सिलिकॉन्स है। तो दोस्तों सिलिकॉन एकदम थोड़े से है, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा अलग अलग टाइप के सिलिकॉन्स है, तो उतने तो है तो काफ़ी अच्छे रहते हैं, बिल्कुल हार्म नहीं करेंगे आपके स्किन को और बिल्कुल भी ऐसा ब्लॉक नहीं करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट भी मिनिमल है, बहुत ज़्यादा ऐसी लंबी इंग्रेडिएंट लिस्ट नहीं है, इसमें बिल्कुल भी फ्रेगरेंस यूज़ नहीं किया है। और दोस्तों सच में ऑनेस्टली इतने कम प्राइस में एक अच्छा क्वालिटी का, एक अच्छे इंग्रेडिएंट वाला प्रोडक्ट हमें मिलता है दोस्तों। नॉर्मली इतने अच्छे इंग्रेडिएंट्स के साथ प्रोडक्ट आपको नहीं मिलता है ये प्राइस में दोस्तों। ऑलमोस्ट ऑल एक्टिव्स के साथ बहुत अच्छे से ये वर्क करता है और ऑयली स्किन ब्यूटीज़ के लिए ये काफ़ी अच्छा है। इवन आपकी स्किन कॉम्बिनेशन नॉर्मल रहेगी तो आपको इतना ये पसंद नहीं आएगा। नाइट टाइम रूटीन के लिए मैं बोलूँगी थोड़ा सा हेवी मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए या फिर फेशियल ऑयल आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि ये सफिशिएंट नहीं लगता है। फिर सेवेंथ है सिंपल की तरफ से ही है simple replenishing rich moisturiser three eighty five rupees इसका प्राइस है वन ट्वेंटी फाइव एम एल के लिए प्लास्टिक के बॉटल में आता है दोस्तों। और इसका और लाइट मॉइस्चराइज़र का टेक्सचर ऑलमोस्ट सेम है लोशन के टाइप का दोस्तों। ये भी स्किन पे बिल्कुल भी ऐसा ग्रीजी ऑयली स्टिकी नहीं लगता है, लेकिन थोड़ा सा मॉइस्चराइज लगता है। ऐसा नहीं कि वो लाइट मॉइस्चराइज़र है उसकी तरह टोटली गायब नहीं होता है दोस्तों स्किन पे। इसमें काफ़ी अच्छे इंग्रेडिएंट्स है दोस्तों, pro vitamin B five, vitamin E, glycerin, allantoin, bisabolol है जो कि कैमोमाइल का एक पार्ट होता है दोस्तों, यूरिया है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छा मिनिमल और बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट लिस्ट है इसका भी। ये भी फ्रेगरेंस फ्री है और बजट फ्रेंडली है दोस्तों। इस प्राइस में आपको बेटर मुझे लगता है चॉइस नहीं मिलेगी सिंपल के अलावा दोस्तों। और ये भी सब एक्टिव्स के साथ अच्छे से वर्क करता है। ऑल स्किन टाइप्स के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ऑयली स्किन आपको लगेगा कि ये रिच मॉइस्चराइज़र है तो हमारी स्किन पे नहीं जाएगा, लेकिन डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। मैं मैंने मॉर्निंग टाइम में अभी मैं यूज़ कर रही हूँ ये और मुझे बिल्कुल भी ऐसा ग्रीजी टाइप का या बहुत ज़्यादा ऑयली ऐसा फील नहीं होता है दोस्तों। So definitely all skin beauties आप ट्राई कर सकती हो। नाइट टाइम के लिए भी ये मुझे सफिशिएंट लगा। फिर लास्ट प्रोडक्ट है Klairs midnight blue calming cream दोस्तों। 2100 इसका प्राइस है। 60 एम एल के लिए प्लास्टिक के ट्यूब पैकेजिंग में आता है। वैनिटी वैगन पे ये आपको 20 टू 25% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। इसका जो टेक्सचर है लाइट क्रीमी टाइप का है, ब्लू कलर इसे आता है दोस्तों। इसका रिव्यू भी है मेरे चैनल पे, आप चेक कर सकते हो। ये काफ़ी नॉन ग्रीजी नॉन ऑयली ऐसे लगता है, बिल्कुल भी ऐसा टैकी टाइप का स्टिकी टाइप का नहीं लगता है, लेकिन लाइटली स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है दोस्तों। ये इरिटेटेड एंग्री स्किन रहेगी, सेंसिटिव स्किन जिनका स्किन बैरियर डैमेज है, एक्ने प्रोन स्किन के लिए बहुत अच्छे से ये प्रोडक्ट वर्क करता है। काफ़ी सारे लोग इसे पसंद करते हैं दोस्तों। इसमें सेंटेला एजियाटिका, हाइलुरोनिक एसिड, गॉजलिन है और गॉजलिन के कारण ही इसे ब्लू कलर मिला है दोस्तों। इसके अलावा ग्लिसरीन, सेरामाइड थ्री, इमोलिएंट्स है, शिया बटर जैसे आर्गन ऑयल, होहोबा ऑयल, तो काफ़ी अच्छे इंग्रेडिएंट लिस्ट है दोस्तों। फ्रेगरेंस फ्री प्रोडक्ट है, ऑलमोस्ट सारे एक्टिव्स के साथ अच्छे से ये वर्क करता है और हर टाइप की स्किन ब्यूटीज़ इसे यूज़ कर सकती है दोस्तों। ड्राई स्किन रहेगी तो आपको नाइट टाइम में थोड़ा सा एक्स्ट्रा बूस्ट देना पड़ेगा थोड़ा मॉइस्चर का। बाकी के स्किन के लिए नाइट टाइम के लिए भी ये काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। करंटली मैं इसे नाइट टाइम के लिए यूज़ कर रही हूँ। सेकेंड टाइम मैंने इसे परचेज़ किया और मुझे ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद है। बहुत एक्सपेंसिव है दोस्तों, तो अगर आप इसे अफोर्ड कर पाते हो तो डेफिनेटली आप चेक कर सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल प्रोडक्ट है ये। आई होप आपको वीडियो यूज़फुल लगी होगी। अगर आपने इनमें से कोई भी प्रोडक्ट ट्राई किया है तो ज़रूर आपका एक्सपीरियंस नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, तो दूसरों को डिसीजन लेने में आसानी होगी। कुछ इशू है, कुछ क्वेरीज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो या Instagram पे भी आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो, मैं ज़रूर आंसर करूँगी। सेम नाम से मेरा Instagram हैंडल है दोस्तों, और वहाँ पे भी मैं छोटे छोटे रिव्यूज़ करती हूँ जो यहाँ पे नहीं कर पाती हूँ। कुछ डील्स डिस्काउंट्स रहेंगे तो मैं शेयर करती हूँ वहाँ पे, तो ज़रूर वहाँ पे मुझे सपोर्ट कीजिए। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, bye bye, take care.